बनाते वक्त सबसे पहले हम डालेंगे दूद जिसका होना अनिवारी है नहीं तो इसके बिना आप चाय नहीं बना पाऊगे ठीक है तो इसको धीरे धीरे गयास घ्यास हरकी इस पर रखे अगर अगर आप एक वेक्ति के लिए बना रहे हो तो जो छोटा वाला 10 रुपे का आप देजी और वसादा जैटली तो नहीं हो रहा है वेंचट ठीक है कोई बात नहीं इसके बाद इसके बाद जो चाई का महत्वपूर्ण हिससा है वो डाले मतलब चाय पत्ती जो है और आई खुड़ने रहे है एक मुना या डेक्माट खुड़ने रहे अतक परिश्रम के कि बाद चाय पत्ती का डब भख भरीगा है भाई ग्रणा बप बात विज को अगर दूठ उबलनेगे तो बस ऐसे थोड़ा दिजिए हैसे ऐसे ऐसेसे एवर दीजिए है यह वह एसे रग दीजिए ठीक है यह तो एपनाले मेंज़्क अभेए यह एक प्र समर्णा फाशará यह तो मतलब बार-बार हिलाना बट रहा इसे हैं कोई बात नहीं हिख proud आप चाय बनाते वक्त एह सब्दें हुप म्तलत है इसाई है कि लोग जाएगी कि चया से हिलाना कि दूम कर दोर बार-फार यह बाद नहीं है कि अब अब दालने आपने जाए को चाय का सबसे महता पुरून हिस्सा सककर अब जितनी चाय डाल सकते हो क्योंकि जिसको मीठा पसंदे वो मीठा डाले मुझे तो भाई चाय पसंदे रहे इसके बाद अब भाटक ने देना है थोड़ी देर ऐसे अंसर देखते रहना है चाय क्योंकि हाँ भाई बन अब इसमय रहा है थोड़ा ठोड़ा ध्याइए टीक है ठीक है ठीक है, हो जाएगी हो जाएगी आप इसके बाद में थोडहा ब्लनने तक बैट करना है और थीर क्यास बंग कर देना है लोग जए है ओबल गया है अर्यंधर आप मांखी 7 अब इसको धीरे से ग्लास कब जूड़ी है इसमें डाल दीजिए आपका चाय हो गया तयार तयार होनिक बाद कैसे दिख रहा है हम बताएंगे और टेज भी बताएंगे अइसरी नहीं है अपत्राओं सोट्थिए इस तरीके से आपकी चाय रिडियोंगी और अकली लिए इत्र शाय काफी नहीं हैसा तो फिर भी अब बताएंगे हमकी मतलब कैसे चाय हुई है तो यह होगी चाय और हम इसे पीएंगे पी के बताएंगे कि इसका मतलब रिवी का है ठीक है तब तक कि आप मतलब फर्स देखते रही है बाल है यार मतलब ठीक है बैचलर्स लोग है हो जाता है इसे हाँ एक दम जखास वी जखास चीरस पॉन चाय इसका नाम के रखे भाई कोई बात नहीं चाय का नाम के रखे चाही ठीक है मिलते हैं फिर अगले वीडियो में जल्दी